साइबर अपराध आज देश भर में चिंता का बड़ा विषय बन गया है, जिसको लेकर लगातार प्रशासन की तरफ से जनता से सतर्क रहने की अपील की जा रही है। दरअसल साइबर ठग अलग अलग तरीकों से लोगों को अपना निशाना बना रहे हैं और लोगों से लाखों करोड़ों की ठगी को अंजाम दे रहे हैं। ऐसे में दिल्ली पुलिस की साइबर अपराध इकाई के पुलिस उपायुक्त हेमंत तिवारी ने लोगों को साइबर अपराध के प्रति जागरूक किया है। दिल्ली पुलिस की साइबर अपराध इकाई के पुलिस उपायुक्त का कहना है कि साइबर अपराधी जटिल हाईटेक दुनिया में अपराध करते हैं, लेकिन अधिकांश साइबर अपराधी तकनीक के जानकार नहीं होते हैं, बल्कि वो कम शिक्षित होते हैं, लेकिन चतुर कहानीकार होते हैं, जो अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से भोले भाले पीड़ितों को ऑनलाइन ठग लेते हैं। साइबर अपराधी हर दिन ठगी और धोखाधड़ी के नए नए तरीके ईजाद कर रहे हैं। दिल्ली पुलिस की साइबर अपराध इकाई के डीसीपी हेमंत तिवारी ने बताया है कि जांच के दौरान उनके जासूस पीड़ितों और आरोपियों के प्रोफाइल बनाने में सफल रहे हैं, जिससे ये पता चलता है कि आरोपियों के पास कोई अच्छी शैक्षणिक पृष्ठभूमि नहीं है, लेकिन वो अपने शिकार को कहानियां सुनाने में माहिर हैं। उन्होंने कहा कि उनमें से कोई भी इंजीनियरिंग स्नातक नहीं है, वो अधिकांश कक्षा 10 या कक्षा 12 के पासवीं हैं। मगर बदमाश पीड़ितों का इस हद तक भरोसा जीत लेते हैं कि जब पुलिस या अन्य लोग उन्हें चेतावनी देते हैं तब तक वो शिकार बन चुके होते हैं, तो वो सलाह के लिए फिर से घोटालेबाज के पास ही चले जाते हैं। डीसीपी के मुताबिक पीड़ितों की अलग अलग श्रेणियां होती हैं। जो लोग 50 या उससे अधिक उम्र के हैं, अकेले रह रहे हैं और अच्छी आर्थिक पृष्ठभूमि से हैं, वो डिजिटल गिरफ्तारी के शिकार भी हो जाते हैं। हाल ही के महीनों में एक नए तरह के साइबर धोखाधड़ी सामने आई है, जिसे तथाकथित डिजिटल गिरफ्तारी कहा जा रहा है, जिसमें अपराधी सीबीआई या कस्टम जैसे कानून प्रवर्तन अधिकारी बनकर पीड़ितों को डिजिटल गिरफ्तारी कहकर स्वेच्छा से घर में नजरबंद होने के लिए मजबूर कर देते हैं। इतना ही नहीं, वो वीडियो कॉल के माध्यम से भी गिरफ्तार व्यक्ति की निगरानी करते हैं ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि पीड़ित घर के अंदर रहे और जांच के दौरान दूसरों, यहां तक कि परिवार के सदस्यों से भी बातचीत ना करे। एक बार जब पीड़ित पूरी तरह से उनके नियंत्रण में आ जाता है तो अपराधी उससे पैसे मांगते हैं। बहाने कई हो सकते हैं, या तो पीड़ित को प्रतिबंधित सामान के साथ एक पार्सल मिला होता है जिसे कस्टम ने जब्त कर लिया है, या फिर उसके बैंक खाते का इस्तेमाल मनी लॉन्ड्रिंग के लिए किया गया है। दिल्ली पुलिस ने इस साल अब तक 500 करोड़ रुपए से ज्यादा की वित्तीय धोखाधड़ी की जांच की है। तिवारी का कहना है कि साइबर अपराधी एक राज्य में बैंक खाते खोलकर और दूसरे राज्य से सिम खरीदकर पूरे देश को अपने जाल में फंसा रहे हैं। पहले ज्यादातर साइबर अपराध झारखंड के जामताड़ा या हरियाणा के मेवात क्षेत्र से रिपोर्ट किए जाते थे। जामताड़ा वहां से काम करने वाले साइबर अपराधियों पर बनी एक सीरीज की वजह से भी लोकप्रिय है, लेकिन अब अन्य हॉटस्पॉट भी उभर के नजर आ रहे हैं।